हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं TEACHING APTITUDE से जुड़े हुए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो आपका divergent thinking and convergent thinking, यानी कि अपसारी और अभिसारी चिंतन के ऊपर। क्योंकि टीचिंग से जुड़े हुए जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो रहे हैं उसमें इस टॉपिक से जुड़े हुए क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं, तो आज की वीडियो में इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे Divergent Thinking के ऊपर। तो अपसारी चिंतन ऐसा चिंतन होता है जिसमें अगर एक समस्या आपके सामने अगर आए और उस समस्या के समाधान के लिए आपके माइंड में बहुत सारे विचार, बहुत सारे आइडिया अगर आते हैं, तो ऐसी चिंतन जो आपके देखा जाए माइंड में डेवलप होती है उसको कहते हैं अपसारी चिंतन, यानी कि Divergent Thinking. ठीक है, समस्या एक और उसके समाधान अनेक। अब बात किया जाएगा कि अभिसारी चिंतन के ऊपर। अभिसारी चिंतन ऐसा चिंतन है जिसमें आपके सामने कोई समस्या अगर आए और उस समस्या से जुड़े बहुत सारे फैक्ट देखा जाए आपके माइंड में दिख रहे हों, आपके माइंड में डेवलप हो रहे हैं, लेकिन ये जो फैक्ट हैं, ये जो तथ्य हैं, वो सिर्फ और सिर्फ किसी एक देखा जाए बिंदु की ओर आपको निर्देशित कर रहे हों, यानी कि समस्या एक और उसका समाधान भी एक है। तो ऐसे अगर चिंतन आपके दिमाग में देखा जाए डेवलप होते हैं तो इसको देखा जाए तो अभिसारी चिंतन कहते हैं। आगे हमने आपके लिए कुछ मटेरियल देखा जाए तो यहाँ पे क्रिएट किया है, उस पे चलते हैं और उसी से और भी चीज़ें क्लियर करते हैं। तो यहाँ पे है आपका अपसारी चिंतन। अपसारी चिंतन में देखिए कहा गया है, जब किसी के सामने कोई समस्या प्रस्तुत किया जाए और उस समस्या के समाधान के लिए वह कोई भी व्यक्ति हो, वह अपनी कल्पना शक्ति, अपना देखा जाए तो रचनात्मकता, अपनी क्रिएटिविटी का उपयोग करके समस्या के समाधान के लिए एक से अधिक देखा जाए तो समाधान को यहाँ पे डेवलप करे, यानी एक से ज़्यादा समाधान को निकाले, तो इस प्रकार का जो चिंतन किसी व्यक्ति के द्वारा किया जाएगा उसको अपसारी चिंतन कहते हैं, उसको Divergent Thinking कहते हैं। अब Divergent Thinking के कुछ यहाँ पे देखा जाए तो विशेषताएं होती हैं। सबसे पहली मुख्य विशेषता है कि इससे सृजनात्मकता को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, अगर देखा जाए आपके पास आपके देखा जाए अ, सोच के लिए खुली आज़ादी मिले, आपके विचार के लिए खुली आज़ादी मिले, आपको कुछ करने के लिए पूरा का पूरा स्वतंत्रता मिले, तो इससे सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी डेवलप होती है। सेकेंड, इससे किसी समस्या के एक से अधिक समाधान निकलते हैं और साथ ही में यह ओपन एंडेड होता है, यानी यहाँ पे आपको पूरी स्वतंत्रता मिलती है अपने विचारों को यहाँ पे प्रेजेंट करने के लिए, और यह रूढ़िबद्धता से मुक्त होती है, यानी कि एक ही तरह तरीके से किसी समाधान को देखा जाए, किसी समस्या के समाधान पे विचार करने से ये देखा जाए मुक्त होता है। अगला यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह यह जो थिंकिंग है ये फ्लेक्सिबल होती है, लचीला होता है और यह चिंतन कल्पनाशीलता को बढ़ावा देता है, यानी आपके विचारों को और भी देखा जाए आगे ले जाने को देखा जाए ये आपको फोर्स करता है। साथ में यह संभावित समाधानों की सीमा का विस्तार करता है, यानी कि आपके समाधान का जो एक क्राइटेरिया है उसको ये देखा जाए और भी आगे ले जाता है। ये क्राइटेरिया जो फिक्स है ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं करता है। आगे इसमें विविध विचारों की विचारों या संभावनाओं का उपयोग किया जाता है, यानी इसमें आपके बहुत सारे विचार, बहुत सारे देखा जाए संभावनाएं एक साथ उपयोग की जाती हैं और यह रचनात्मकता, लचीला और खुलेपन पर जोर देता है। साथ में यह समस्या का विभिन्न दृष्टिकोणों से देखने और अपारंपरिक तरीके पर विचार करता है, यानी कोई समस्या है तो अलग-अलग दृष्टिकोणों से उसको देख सकते हैं और साथ में देखा जाए जो पारंपरिक तरीके हैं, ठीक है, उससे आगे जाके बहुत सारे गैर पारंपरिक तरीके से देखा जाए समस्या के समाधान खोजने पर यह जोर देता है। अब देखिए गिलफोर्ड का विचार है, कहा गया है, गिलफोर्ड कहते हैं सृजनात्मकता में अभिसारी चिंतन के बजाय अपसारी चिंतन शामिल होता है। ठीक है, ये कहते हैं सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी में अभिसारी चिंतन के बजाय अपसारी चिंतन शामिल होता है और जो क्रिएटिविटी इत्यादि को ज़्यादा बढ़ावा देता है और ज़्यादा लचीला होता है। आपको बता दें कि अपसारी चिंतन पे देखा जाए गिलफोर्ड ने 1956 में अपने विचार प्रस्तुत किए। आगे बात किया जाए कि अभिसारी चिंतन के ऊपर, तो देखिए कहा गया है जब कोई व्यक्ति किसी विशेष समस्या को हल करने के लिए जानकारी के अलग-अलग जो टुकड़े हैं उनको एक साथ प्रस्तुत करे तो इस प्रकार के चिंतन को देखा जाए तो अभिसारी चिंतन कहा जाता है, Convergent Thinking कहा जाता है। या जब किसी के सामने कोई समस्या प्रस्तुत किया जाए और समस्या देखा जाए एक ही बिंदु पर केंद्रित है और उसका समाधान भी केवल और केवल एक हो, तो इस प्रकार की समस्या के समाधान के लिए जो चिंतन आपके द्वारा किया जाएगा वो अभिसारी चिंतन कहलाएगा। ठीक है, यानी कि जो समस्या है वो किसी एक देखा जाए केंद्र बिंदु पे आपका वहां पे केंद्रित होती है और उसके लिए देखा जाए एक ही देखा जाए समाधान होता है और जिस समाधान के लिए लोग प्रयत्नशील होते हैं। जैसे अगर कहा जाए टू प्लस टू कितना होता है तो ये आपका फोर ही होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखा जाए समस्या आपके सामने आया तो उसका आंसर जो होता है वो फिक्स होता है, आपका टू प्लस टू फाइव नहीं होंगे।
यहाँ पे देखिए इससे जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहा गया है कि यह चिंतन तथ्यों पर आधारित होता है, ठीक है, फैक्ट्स पर आधारित होता है। कोई अपने देखा जाए विचारों को आपके दिमाग में ओपन करके नहीं लेके चलना है। दूसरा चीज, इसमें समाधान क्लोज एंडेड होता है, यानी कि आपके खुद के कोई इसमें बहुत ज़्यादा विचारों पे स्वतंत्रता नहीं होती है। जो भी चीज़ें होती हैं एक फैक्ट पे होती हैं, उसी के ऊपर आगे बढ़ना होता है। यह बुद्धि को बढ़ावा देता है और यह प्राप्त समाधान यानी कि आपके अभिसारी चिंतन से जो, अ, समाधान प्राप्त होते हैं वो काफ़ी प्योर होते हैं, ज़्यादा शुद्ध होते हैं। यह, अ, जो चिंतन है ये समस्या का समाधान जल्दी प्रस्तुत करता है, शीघ्र प्रस्तुत करता है और यह एक ही उत्तर खोजने पर जोर देता है और साथ में यह एक श्रृंखला पर आधारित होता है, यानी कि देखा जाए तो एक सीरीज में आगे बढ़ता हुआ जाएगा, ठीक है। यानी पीछे अगर टू प्लस टू फोर होता है तो फोर प्लस फोर एट होता है। इस तरह एक सीरीज के तहत आपका देखा जाए आंसर की तरफ ये लेके आपको जाता है। जैसे कि अगर किसी गाड़ी में, अ, देखा जाए गाड़ी का टायर पंचर हो गया तो उस गाड़ी के टायर को निकालने के लिए सबसे पहले नट को खोलना हो, मानी जग पे गाड़ी को लगाना होगा, फिर जग पे लगाएंगे तो गाड़ी उठेगा, फिर टायर को का नट हम निकालेंगे और नट निकालने के बाद टायर बाहर आएगा और बाहर के बाद आने के बाद फिर ट्यूब को हम बाहर निकाल के फिर उसका अगर देखा जाए कोई पंक्चर हो गया है तो उसको ठीक करेंगे। तो ये एक श्रृंखला में चलता है, ठीक है। और अगर कहा जाए कि गाड़ी का फ्यूल ख़त्म हो गया और कहा जाए कि अब फ्यूल कैसे आएगा, तो फ्यूल लाने के लिए आपके दिमाग में बहुत सारे विचार आ सकते हैं और उस विचारों के आधार पे आप गाड़ी से भी जा सकते हैं, पैदल जा सकते हैं, किसी भी देखा जाए माइंड में आपको विचार अगर आए तो इस प्रकार के विचार जब आएंगे तो ये आपका Divergent Thinking यानी अपसारी थिंकिंग, थिंकिंग कहलाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो इतना ही। वीडियो कोई क्वेश्चन पूछना पूछ सकते हैं, और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं आती, thanks for watching educational channel और आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।